मुबारकपुर गांव में हत्या के मामले में छह लोग को मिली आजीवन कारावास की सजा। बता दें कि मंगलवार को हिलसा व्यवहार न्यायालय के प्रथम अपर जिला सत्र न्यायाधीश अजीत कुमार सिंह ने एक महिला की लाठी डंडे से पीटकर हत्या कर देने के 11 वर्ष पुराने एक मामले में छह आरोपियों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। आरोपी में अशोक राउत, सियासरण राउत, प्रमोद राउत, सत्येंद्र राउत, सुनील राउत, श्रीकांत राउत इस्लामपुर थाना क्षेत्र के मुबारकपुर गांव निवासी हैं। सजा के बिंदु पर फैसला में आजीवन कारावास के साथ साथ प्रत्येक आरोपी को पाँच हजार रुपये का अर्थदंड लगाया गया है। अर्थदंड न देने पर छः महीने का अतिरिक्त कारावास की सजा। इस मामले में प्रभारी अपर लोक अभियोजन राजाराम सिंह ने इसकी पुष्टि करते हुए बताया कि इस्लामपुर थाना क्षेत्र के मुबारकपुर गांव में 19 मई 2012 को 8 बजे रात में गांव के एक ही परिवार के लोगों ने रामचंद्र प्रसाद की पत्नी देवंती देवी के घर पर चढ़कर लाठी डंडे से पिटाई कर दिया, जिसमें घटनास्थल पर देवंती देवी की मृत्यु हो गई थी। आरोपियों में घटना को केवल इसलिए अंजाम दिया क्योंकि रामचंद्र प्रसाद ने अपने खेत में लगी मूंग की फसल को चर रहे अशोक रावत की बकरी एवं भैंस को मारपीट कर निकाल दिया था। तब उसी दिन अशोक रावत की पत्नी ने घर पर आकर धमकी दिया, सभी को मारपीट कर हाथ पैर तोड़ देंगे। और उसी दिन 19 मई को 2012 की रात में 8 बजे सभी लोग लाठी डंडे के साथ में पहुंचे और रामचंद्र प्रसाद के घर पर पहुंचकर उसकी पत्नी देवंती देवी एवं उसकी पुत्री के साथ मारपीट किया। इस मारपीट में देवंती देवी की घटनास्थल पर मृत्यु हो गई। इस संदर्भ में इस्लामपुर थाना में रामचंद्र प्रसाद ने आरोपियों के विरुद्ध कांड संख्या एक सौ उन्नीस बटा बारह दर्ज कराया। सत्रवाद संख्या पाँच सौ तिहत्तर बटा बारह के तहत हिलसा व्यवहार न्यायालय के प्रथम अपर जिला सत्र न्यायाधीश ने न्याय में अभियोजन की सुनवाई सुनी।